देखिए एक शब्द है general, G E N E R A L, general. तो स्टूडियो में General को हिंदी में क्या बोलते हैं और English में क्या अर्थ और मतलब होता है, दोनों में जानेंगे। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में शब्द को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं शब्द को। General का क्या मतलब होता है समझिए। देखिए General मतलब होता है सामान्य, व्यापक, साधारण, प्रचलित, सार्वलौकिक, सार्वत्रिक, एक या कुछ पर सीमित न होकर अनेक चीज़ों पर या विषयों पर आधारित को हम General बोलते हैं। तो English में General को बोलते हैं overall, generic, common, usual, normal, popular, universal, broad, global, widespread, extensive and etc. मतलब और भी English में इसके शब्द हो सकते हैं General के, Synonyms हो सकते हैं General के। अब एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से, जिसे बोलेंगे आम बोलचाल में, तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे हम लोग कि information provided on this website is general in nature, मतलब इस साइट पर, वेबसाइट पर दी गई जानकारी प्रकृति में सामान्य है। दूसरा एग्जाम्पल है in general medical practice its use is limited, मतलब सामान्य चिकित्सा पद्धति में इसका उपयोग सीमित है। लिमिटेड का मतलब सीमित, General का मतलब सामान्य। ठीक है, तो मैंने आपने General शब्द को हिंदी English में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.